नमस्कार दोस्तों गुरुजी है ना ओनलाइन चैनल में आपका फिर से स्वागत है दोस्तों आज बहुत इंट्रेसिंग टोपिक लेकर फिर से हाजिर वहाँ आपके सामने राजस्तानी वेसबुसा ठीक है राजस्तानी वेसबुसा के अंतरकत हम क्या-क्या पटने वाले हैं और इस प्रकार का क्यूशन है दुबारा बन सकता है और यहां पर मेरी पेंटिंग बहुत अच्छी है तो आप देख सकते हो यहां पर मैंने पुरुष का चित्र बनाने की बहुत कोशिज की है गुरुजी ओनलाइन रहते हैं लेकिन इन चित्रों को देखके लगता है कि ग जाता है उसके हलावाँ नीचे जो पहना जाता है वह दो ती ऑगारा यह पहना जाता है तो इनके बारे मैं बात करेंगे और एक्जामम में ऑया वे स्यैसर नहीं बात करते रहेंगे और ओडने में भी एक्जाम में क्यूशन आयो है, पोमचा है, फलाना है, फलाना है, वो तमाम परकार की चीज़ें हैं, मैं आपको बताती चलूँगा, उसके लाओं यहां का वस्तर है, वो कुर्ती, कांचली इस परकार की जो पहने जाते हैं, आप एक mindset बना लिजिए कि हाँ यह बता रहे हैं, यह बता रहे हैं, यहां पहना जाता है, क्योंकि examiner है, वो आपका test इसलिए नहीं करना चाता है, वो वेस्बुसा का test इसलिए कि यह पहना खाँ जाता है, बैसिकली क्यूशन इसी परकार काता है, या फिर निमन में से अंगरकी है, तो उसमें पूरुस का वस्तर, महिला का वस्तर, इस परकार के question पूछे जाते हैं, तो अपने को वहां पर रट्टा नहीं लगाना कि कहां करना क्या, अपने को सिर्फ समझ के छोड़ना है, कि हां यह होता है, और यह यहां पहना जाता है, बस, खतम बात, और मेरे साथ बने रही है, कम से कम 15 मिंट का वीडियो पनाऊंगा, और 15 मिंट में आपको जिंदगी भर है, यह वेश्बुसा कहीं देखने की जूट नहीं पड़ेगी, और वो लोग किरपया नहीं देखें इस वीडियो को, जो यह बोलते हैं कि सर कुछ खास नहीं था, ऐसा तो बुक्स में मिल जाएगा, तो भाई मैं जो जहां पर जो 5-7 बुक्स हैं, उनसे चांट चांट के जो भी मेरा मेटर बनता है, और मैं क्लेक्शन करके आपको अच्छे से मेटर देने की कोशिश करता हूं, भाई जिसको नहीं लेना वो मत लो कोई दिकत नहीं है, यहां पर मैं अपना नीश्वार्थ भी बोलते हैं, फेंटा भी बोलते हैं, बागा भी बोलते हैं, तो यह तमाम परकार के नामों से यह जाना जाता है, तो यहां पर अपने को बात क्या करना है, एक तो दोस्तों क्यूसन आया हूँ है, पगड़ी के परकार में से, चार पगड़ियां दीवी थी, निम्न में स उदे साई, अमर साई, वीजे साई, साध शनी है तो वहाँ पर पगड़ी का परकार एक मांगली का उसर फलाना परकार, फलाना परकार यह तमाम परकार के जो या फिर कोई जमीन का परकार या फिर कोई खनीज खनीज जो है शेत्र है उसके बारे में दे दिये तो चाहर उप्सन इस परकार के दे दिये अब आप वहाँ पर क्या करोगे तो इसी वज़े से मैं आपको ये पगड़ी के जो पंदरा परकार है वो भी बताऊंगा वहाँ पर इस पगड़ियों की खाशित ये है कि सब के आगे साही लगता है तो जहां पर भी ये 14 परकार की होंगे अपने को याद नहीं करनी शिर्फ साही से याद रखना है और फिर एकजामिक्यूसन आएगा इस पगड़ी है यह उद्धिपूर की परसीद है यह तो इनकी बात होगी उसके अलावा यहाँ पर अगर बात करें तो सर के उपर जो आदिवासी पूरस है वो सर के उपर अंगोचा भी बांते हैं ठीक है तो यह अंगोचा भी आप याद रख लेना अंगोचा मतलब अपन तोल उसके पर बात करें रास्तान में क्या होता है अलग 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 तरह के पगडी पहन दिजाते है तो जैसे मागली का वुसर होता है वहाँ पर पिले चलर की जैसे को र्जाता है सौक हो जाता अता नसको सफेद कर्यों कि विवा वगेरा होते हैं तो मोठ ले अब यह मोठ ले की पगडि है यह वहाँ भी आएगी जब मैं दस्रे वहेखेरा में मद पगडीफ पहनी जाती है, यह तो हो गई इनकी तरह- तरह की चीजें हैं, किन अउसरों पर पहनी जाती है अब उनकी बात कर लेते हैぞ क्युशन आएँ हैं थे पगडी परकार aur उगे वह बात करते है देखे दोस्तों ये पगड़ी के परकार है जिसे ये क्यूशना आयो है ये बिलेक गलर में दिखावा है ये उदे साई, अमर साई, वीजे साई, साजसनी निम्न में से है ये क्यूशना आयता थेर्ट ग्रेट के अंदर तो यहाँ पर वो दिया वा था कि यह पगडी का परकार है तो यहाँ पर यह जो और परकार है जैसे चुंडावत साही है, जस्वंत साही है मांडपा साही है, राठोडी है, मांड साही है हमीर साही है, भीम साही है सोरूप साही है, वीजे साही है और अर्सी साही है यह तमाम परकार की हैं, पकड़ियों के परकार हैं, तो यह जुरूर नहीं, यह क्यूशन आया है, तो यह दुबारा यह रिपीट हो सकता है, आने वाले दिन हैं, वहाँ पर इस परकार के क्यूशन रिपीट हो सकता है, तो आप इस से आवेर रहें, इनके बारे मैं थोड़ा पर्षिलित थी और उसके लाभा गर जय्छतामाड़ कि बात करें तो तो ये चितोडगर पड़ता है, वहाँ पर ये परचलीत थी, हमीर साही पकड़ी की बात करें, ये बनेडा, भीलवाडा में परचलीत थी, उसके लावा भीम साही की अगर बात करें, तो महाराना भीम सिंग के टाइम में थी, सोरूप सिंग, हर नाम से अपनी अपनी पकड़ चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, देखें दोस्तों ये पगड़ी के उपर, ये विशेश परकार का एक अभुसन धारन किया जाता है, इसको बोलते हैं रतन पेज, तो यह भी आप चीज धान में रखना, तो यहां पर पगड़ी और उपर वाला हिसा है, जो मनुस्य का, जो पूरुस का, वो हमने कंप्लेट कर लिया है लग बग, उसके लावाब चलते हैं, यहां वाला जो पार्ट है, शरीर के उपरी विश्चा है, इसके बारे हम बात कर लेते हैं, यहां पर क्या-क्या पहना जाता है, तो दोस्तों यहां पर अंग रखी है, यह पूरुसों पहना जाता है और कहाँ पहना चाता है यह 2 चीजें याद रखने है इसके लखिशिया याद नहीं राखना काम उसके लावा दोस्तों बात करें अगर अगर स्वेत्रंकी व तो इसको बोलते हैं बुगत्री ओ गत्री एक बात है तो दोस्तों यह कूसे आया वाई है भकतरी यह आया वाई.. थेर्डटestone निमने वेशे ब्कतरी है तो यह क्यिसम आया वाई है थेर्ड़ड़ ग्रेड गे निदर तो भकतरी आपको पता हुआ है धिक है उसकी इलाव़ चोगा यह चुगा है इसको क्या यह कहां पर पहना जाता है दोस्तों यह चोगा यह चुगा है यह दोस्तों यहां परजे से यह अंगरकी पहने रखिए इसी के उपर पहना जाता है चोगा यह चुगा पुरुष के द्वारा बस यह यह आपने को याद रखना है उसके उपर उसके इलावाएं अब बात करेंगे यहां के जो पहने जाने वाले चीजह हैं और उसके इलावा सरदी से जो पाधाव के लिए फेला के जाओ करेंगे यहां से इस सी तोठी यह दोठी होती है ये दोती भी नीचे पहने जाती है और उसके लावा अगर इसका ये रूप कर दिया जाए तो ये पजामा कहलाता है ये भी नीचे पहने जाता है उसके लावा ये क्युशन एक्जाम में आया हुआ है 3rd grade के अंतर निवन में से ब्रीजुस है तो यह पुरुष द्वारा पहना जाने वाला एक वस्तर है वेशबस है principles है to یہ question आया है और आप अलग teşekkürवडायattend अगर सर्दी से बचाओं लिए बात करें तो जैसे महिला वहां पर अपना ओड már और ऑगेरा ओड़ ती उसी प्रकार पूर्स है जो फचेवडा का जो सर्दी से बचने के लिए पूर्स कंबल ही होती है एक तरीके से जो मोटा सूती का कपड़ा होता है उसको पचेवडा बौलते हैं और इसको अगर महिला रूप दिदें पचेवडी इसको बोलते हैं अगर मरवाडी में हमारी आतम सुका, यह भी सर्दी से बचने के लिए है, सबसे जो पूराना आतम सुका है, वो सीटी पलेस में अभी भी रखा हुआ है, जयपूर में वहाँ पर रखा हुआ है, तो यह आप याद रख लेना, लेकिन आपको सिर्फ याद यह रखना है, कि कहाँ पर क्या-क्या पटका या पिर कमरवंद, ठीक है, आप देख लेना, इसको बोलते हैं, पटका या कपरवंद, यह क्या करता है, जो भी तलवार या कटार है, वो इसमें यहाँ पर डली रहती है, तो इसी के वज़े से काम आता है, तो पटका भी जो पुरुसों के द्वारा ही पहना जाता निमन वे पात्या है, तो इसको बोलते हैं पोत्या या पात्या, उसके लावा अगर बाद करें, पुरुस अगर कमर तक, लंगोटि है, उसको बोलते हैं, पीलू के अंदर यह है, उसको बोलते है खोईतू इस परकार की क्योशन आने वाले हैं तो आप इनको याद रखना तो बिलू के अंदर जो पूर्स है उसको जो दोती का एक परकार ही है इसको बोलते हैं लोंगोटी पहनते हैं इसको बोलते हैं खोईतू और अंगरकी वे दोती पहनते हैं उसको बोलते हैं डेपाडा तो निम अगर बात करें तो भील मैला है वो कच्छाव पहनती है वो मैं जब मैला पढ़ाऊंगा आदिवाशी वहाँ पर यह चीज दुबारा बताऊंगा उसके लावत तनसुक गदर गबा डोड़ी यह पूरी होती है चलिए आगे बढ़ते हैं मैला उपर अब बात करते हैं मैला की तो यह देखिए यह पेंटिंग बहुत ही श्यांदार बनाई यह वापिस मैंने तो यहाँ पर जो ओड़ी जाती है वो ओड़नी लूगडी बोलते है उसको साड़ी यह तमाम परकार की चीज़ें यहां से यहां तक यह ओड़ी जाती है पहनी जाती है तो अब यहाँ पर आपन बात करते हैं जो question आया हुआ है उनकी बात कर लेते हैं देख़े दोस्तों कुछ Ordney उनके परकार है वह एग्जाम में कुछ इस परकार का आया हुआ है डायरेक्ट तो यहां पर जो तो बच्चे की जनम का शहर पर परसूती वारह पलाहिण जाने वाला ऋड़नी प्रकार लेहरिया तो लेरिया में क्या होता है ये surround mass होती है surround mass की जो तीज होती है वहाँ पर ये लेरिया में धारीदार जो ओडनी होती है उसको बोलते हैं लेरिया उसके लावा लेरिया का ये एक अपर रूप है motoda, तो motoda में क्या होता है धारियां एक दूसरे को काटती भी बनाई जती है ये थोड़ा सा सोपत नहीं होता hardness होती है इसमिश्बज जदा तो इसको बोलते है मोटड़ा तो ये सब ओड़नियों के परकार है उसके लावा एक परकार है धनक ठीक है उसके लावा एक परकार है दामनी तो ये भी जो मोटडा है ये exam में 3º grade में इस परकार का क्युशन आया हुआ है नेमन में से मोटडा है तो औरनी का परकार इस परकार का क्युशन आया हुए है तो इन चीजों को आप याद रखें ये ओरनी के परकार हैं सारे POMCHA, LERYA, MOTDA, DHARMAG, दामनी पीला पॉम्चा या फिर इसको डायरेक्ट यह से भी बोल सकते हैं पीला तो ये चीजे थी ये तो श्रीज के यहां पर जो डखने के लिए वस्तर दखने के लिए पहने जाने वाले ये इस तरीकी हमने बात कर ली अब यहां के वस्तरों की बात करेंगे फिर यहां के वस्तरों की बात करेंगे उससे पहले मैं आपको बता देता हूं जब इन ओड़नों की इनकी बात हो रही है तो एक इस परकार का क्यूशन आया था निम्न में से लपा लपी कीरण बांकडी हैं तो यह एक जो ओड़नी के उपर जड़े जाते हैं वो गोटे के परकार हैं उ लेकिन एक आज तक पहना पेनी जाते हैं यह आपको बता दियार गोटें है यहां तक बेसिकली पहनी जाती है कि इसको आंगी बोलते यह आप द्यान रख लेना कि काहन पर पएने जआ आ flaws लेकिन आपने दिखना रखना है कि परें फिर इसम्तिती द्वरार पहने की उस्त reported करो कांजली क Αइं है लोग Kसदा करना निचे इस परकार से आप घागरे का रूप देख लीज़े इसी का रूप है यह का रूप है यह निचे पहने जाते हैं इसे पेठीक यह रहे mniej तिक होती है, तो आज सब का मामला निप्टा देते है, देखे जल्दी कर लेते हैं, यह तारा dopant की ओड़नी एं, अभी तक एक्जाम में इस परकार क्यूशन आया नहीं, जोहार बांद की, लेहर बांद की, मैं मेरी तरफ से ये एक्जाम के पॉइंट ओप इसे important बताऊंगा, क्योंकि इसको बोलते हैं कटकी, इसको बोलते हैं पावली बांद की ओडनी, ये दोनों एक ही बात है, लेकिन य उनके द्वारा ओड़ी जाती है, कटकी या फिर पावली बांद की ओड़ी, तो ये important मैं गोशित करूँगा इसको, उसके लाव दोस्तों, ये एक्जाम में इस परकार क्यूशन आया हुआ, कि भील जन्चाती में कच्छाउ पहना जाता है, मैंने आपको पहले बतायता है, उस टाइम की कच्छाउ पहना जाता है बैल मैलाओं के दवारा, तो यहाँ पर ये कूशन आया हुआ है बील मैला, जो आदिवासी महीला है, उनके दवार कच्छाउ पहना जाता है, उसके लावा जाम साही साड़ी है, जब ये जाम लगाकर साढ़ी पहनती है, किसमे, जाहन रखें एक्जाम में अगर क्यूशन डायेक्ट आएगा तो निवन में से रेंज आई है तो वहां पर आपको दिया होगा आदिवाशी वस्तर रेंबारिस का परकार इस परकार के क्यूशन दिया होगा वहां पर आप गलत मात नहीं खाओ इसलिए मैंने आपको सारी तो इसको शेयर कर दिजेगा वर्ना डिसलाइक कर दिजेगा तन्यवाद जैहिन जैवारत